Hi friends, welcome back. आपका अपनी चैनल Food Incharge में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंग की दाल से khasta nashta recipe. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो चलिए हम बनाते हैं। इसके लिए हमने एक कटोरी मूंग की दाल को ले लिया है और इसे हमने चार से पाँच पानी अच्छी तरह से धो लिया है। ये अच्छी तरह से धुल चुके हैं, आप देख सकते हैं। और अब हम इसे एक कटोरी पानी डालकर हम इसे बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, बीस मिनट हो चुके हैं। बीस मिनट बाद दाल अच्छी तरह से सोख हो चुके हैं, ये बिल्कुल फूल चुके हैं। तो अब हम इसे मिक्सर ग्राइंडर जार में डाल करके इसका एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लेते हैं। हमें इसका बहुत ही बारीक सा बिल्कुल महीन पेस्ट बनाना है, इसमें कोई भी चंक्स वगैरह नहीं होने चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पेस्ट बिल्कुल परफेक्ट बनकर रेडी हो चुके हैं। बिल्कुल इसी तरह का हमें मूंग के दाल का पेस्ट चाहिए फ्रेंड्स। तो अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है और इसमें हम सभी मूंग के दाल को निकाल लेते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप मूंग के दाल का टेक्सचर, हमने इसमें कोई पानी वगैरह नहीं डाला है। और इसी तरह से आप इसे अच्छी तरह से महीन बिल्कुल पीस लें तो आपके जो नाश्ता बनेंगे खस्ता वाले वो बहुत ही टेस्टी बनेंगे फ्रेंड्स। तो मैंने सभी मूंग के दाल को इसमें निकाल लिया है, चम्मच वगैरह से भी मैं इसमें से निकाल ले रही हूँ। अब हम इसे हाथों की मदद से अच्छी तरह से फेंट लेंगे। बहुत ही फ्लफी सा हो जाता है ये फेंटते फेंटते से, तभी तो हमारे नाश्ता बहुत ही खस्ता बनेंगे। और यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने नमक डाल दिया है, अजवाइन डाल दिया है एक चम्मच और आधी छोटी चम्मच हमने डाल दिया है हल्दी का पाउडर। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। वन टेबल स्पून हमने रिफाइंड ऑयल डाला है और इसे भी डालकर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। एक कटोरी हम मैदा ले लेंगे और मैदा को डालकर हम इसे अच्छा सा इसका डो तैयार करेंगे। तो मैदा कितना लगेगा ये डिपेंड करता है दाल की थिकनेस के ऊपर। अगर आपने दाल में पानी डालकर पीसा है तो थोड़ा बहुत मैदा ज़्यादा लग सकता है, नहीं तो एक कटोरी मैदा इनफ होता है एक कटोरी दाल के लिए। तो ये देखिए हमें इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेना है। बहुत ही अच्छा सा हमारा डो तैयार हो चुका है, बिल्कुल सॉफ्ट सा। इसी तरह का हमें चाहिए। हमारा डो बनकर रेडी हो चुका है तो हम इसे साइड में रख लेते हैं और ये हम बना लेंगे मार्जिन। तो इसके लिए हमने ले लिया है टू टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल और यहाँ पे मैं टू टेबल स्पून ही देसी घी डाल रही हूँ। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, आप चाहें तो सिर्फ रिफाइंड ऑयल से भी बना सकते हैं, इससे भी टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अब हम यहाँ पे टू टेबल स्पून के करीब डाल देंगे मैदा और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। हमें इसे बहुत अच्छी तरह से बिल्कुल स्मूथ सा हमें इसे मिक्स कर लेना है। तो आप ये देख सकते हैं हमारा मार्जिन बनकर रेडी हो चुका है। तो चलिए अब ये रेडी हो चुका है, अब हम इसे साइड में रख लेते हैं और नाश्ता बनाने की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े से सूखे मैदे डस्ट कर लिए हैं और हमने जो आटे गूँथ कर रखे थे उसे हम रख लेंगे यहाँ पर और इसे दो पोर्शन में कट कर लेंगे। तो मैं इसे दो पोर्शन में कट कर ले रही हूँ और एक एक करके हम इसके नाश्ते तैयार करेंगे। तो इस तरह से आप एक पेड़े का साइज़ ले लें। मैं थोड़े से बड़े साइज़ के पेड़े ले रही हूँ और इसे हम अच्छी तरह से बेल लेंगे। तो आप जितना बड़ा आप इसे बेल सकते हैं, आप उतने बड़े साइज़ में इसे बेल लें ताकि हमें नाश्ता बनाने में आसानी हो जाए। तो मैं इसे बेल चुकी हूँ। अब हमने जो मार्जिन बनाकर रखे थे, इसे हम इस तरह से हाथों की मदद से सभी तरफ से फैला देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे ब्रश का इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे इस तरह से हम फोल्ड कर लेंगे। दोनों साइड से हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम फिर से थोड़ा सा इसके ऊपर मार्जिन लगाएंगे जो हमने पेस्ट बनाकर रखा था। तो इसी तरह से हम फिर से इसे इस तरह से और लगाएंगे मार्जिन इस लेयर पे भी। इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो आपके जो नाश्ते में लेयर आएंगे फ्रेंड्स, वो बहुत अच्छे आएंगे, परत दर परत बहुत ही टेस्टी बनेंगे और खाने में बिल्कुल खस्ते और मुंह में घुल जाने वाले बनेंगे। तो मैं इसे फिर से बेल ले रही हूँ और इसी तरह से आपको जितने ज़्यादा लेयर चाहिए, जितने ज़्यादा आपको परतें चाहिए, आप उतनी बार इसे बेल लें। और इसी तरह से आप इसमें मार्जिन लगाकर ऊपर से आप इसमें मैदा डस्ट करके इस तरह से आप जिस तरह से मैं कर रही हूँ बिल्कुल इसी तरह से, और आप इसे फोल्ड कर लें। मार्जिन आप अच्छी तरह से लगाएं और ऊपर से मैदा ज़रूर से डस्ट करें ताकि हमारी जो लेयर बने वो अच्छी बने। तो इसी तरह से आप इसे बार-बार बेल कर अच्छी तरह से आप इसे लेयर बाय लेयर बना लें। और ये हम अब इसे फाइनल बार बेल रहे हैं। तो मैंने सिर्फ दो परतें ही बनाई है और इसके ऊपर हल्के हाथों से हम बेलन चला लेंगे और यहाँ पे हम एक पिज़्ज़ा कटर या फिर नाइफ़ की मदद से हम इसे कट कर लेंगे। तो सबसे पहले मैं इसके साइड का जो कोर है उसे मैं निकाल ले रही हूँ। अब हम सभी नाश्तों को मीडियम साइज़ में कटिंग कर लेंगे। तो आप यहाँ पे पिज़्ज़ा कटर का इस्तेमाल करें या फिर चाकू की मदद से आप इसे काट सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं सभी नाश्तों को यहाँ पे काट चुकी हूँ। तो अब बारी आती है इसे फ्राई करने की। तो चलिए हम चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। फ्राई करने के लिए हमने गैस के ऊपर तेल चढ़ा दिया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। बस इतना ही गर्म तेल हमें चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए, नहीं तो नाश्ते जो हैं वो जल सकते हैं। तो सभी नाश्तों को मैं डाल दूंगी बारी-बारी से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी मेरे गैस का फ्लेम जो है वो स्लो है। अभी हम इसे स्लो मीडियम फ्लेम पर इसे हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं धीरे-धीरे परतें जो हैं वो खुलती जा रही हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखला रही हूँ, ये देखिए कितने अच्छे हमारे नाश्ते बनकर रेडी होंगे। आप यहाँ से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा खस्ता। तो आप इसे स्लो मीडियम फ्लेम पर तकरीबन 15 मिनट तक तो ज़रूर ही फ्राई करें, तभी आपके जो नाश्ते बनेंगे वो बिल्कुल खस्ते बनेंगे, मुंह में घुल जाने वाले बनेंगे। और इसकी लेयर आप देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है।
हमारे मूंग के दाल की ये नाश्ता बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। बस इसी तरह का कलर चाहिए तो हमारा नाश्ता रेडी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे, रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें और अगर चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। नीचे दिए हुए बेल आइकन को ज़रूर से दबा दें ताकि इसी तरह की मेरी वीडियो आप तक पहुंच सके और आप इसे वॉच कर सकें। तो ये देखिए, layer वाली हमारी मूंग के दाल की खस्ता मठरी बनकर रेडी हो चुकी है। आप इसे एंजॉय करें friends. Take care, bye bye. फिर मिलेंगे इसी तरह की वीडियो के साथ।